Hello friends, welcome to Abhipedia. Myself Ankush Sharma, senior faculty of Abhimanu IAS. Post independence की सीरीज में आज का हमारा टॉपिक है Operation brasstacks, very important. इस टाइप के टॉपिक आपको कोई नहीं बताएगा, ये केवल हम आपको बताएंगे। ओके फ्रेंड्स, ये हम डिस्कस करते हैं। 1986 में इंडियन आर्मी एक मेजर एक्सरसाइज करती है। ये मेजर एक्सरसाइज उसकी होती है अंडर Operation brasstacks. ये एक्सरसाइज होती है राजस्थान के बॉर्डर पर। Then normal exercise थी, इसमें इतना इंपॉर्टेंट क्या था जो हम डिस्कस कर रहे हैं, इसको समझिए। इस एक्सरसाइज के अंडर में इंडियन आर्मी 4.5 लाख से लेकर 6.5 लाख ट्रूप्स को मोबिलाइज करती है। ये नॉर्मल एक्सरसाइज नहीं थी। एक सिक्योरिटी जो हमारी साइट है उसका नाम है globalsecurity.org। ये क्या बोल रही है? globalsecurity.org बताती है कि ये जो ट्रूप्स मोबिलाइज हुए थे इस टाइम पर, इस ऑपरेशन के अंडर में, ठीक है, ये वर्ल्ड वॉर 2 के बाद सबसे बड़ा मोबिलाइजेशन था। सेकंड, इसका कहना है globalsecurity.org का कि किसी भी नेटो एक्सरसाइज से बड़ी ये एक्सरसाइज थी इंडियन आर्मी की। फ्रेंड्स, क्या ये नॉर्मल एक्सरसाइज थी? आगे इसको डिस्कस करते हैं कि इसका ऑब्जेक्टिव क्या था इतनी बड़ी एक्सरसाइज करने का। अकॉर्डिंग टू इंडियन मिलिट्री, उसको ये चेक करना था कि हमारी ऑफेंसिव कैपेबिलिटी किस लेवल तक आ चुकी है। सेकंड, इंडियन मिलिट्री बोलती है कि उसको ये भी चेक करना था कि जो इंडियन आर्म फोर्सेज हैं उनमें कितनी सिनर्जी है, अगर कोई बैटल होती है, वॉर होती है, तो वो कितनी सिंक्रोनाइजेशन के साथ अटैक कर सकते हैं, ऑफेंसिव बैटल लड़ सकते हैं। तो ये बताया है हमारी मिलिट्री ने। बट दूसरी तरफ हम बात करते हैं डिफेंस एक्सपर्ट। डिफेंस एक्सपर्ट का नाम है रॉबर्ट आर्ट। इस बंदे को समझते हैं। फर्स्ट थिंग, इस बंदे का कहना है ये जो पूरा आइडिया था ये था उस टाइम के इंडियन आर्मी चीफ जिनका नाम था सुंदर जी। आइडिया ये था एक बहुत बड़ी मिलिट्री एक्सरसाइज की जाएगी पाकिस्तानी बॉर्डर पर, पाकिस्तानी फोर्सेस को प्रवोक किया जाएगा, then Pakistan कुछ ऐसा इनिशिएटिव लेगा कि हो सकता है कि हमारे ऊपर अटैक करे, जैसा हुआ था 71 की वॉर के टाइम पर। Then हमें एक्सक्यूज मिल जाएगा और इंडियन आर्मी यहां पर प्रीएम्प्टिव स्ट्राइक करेगी और पाकिस्तान के जो न्यूक्लियर बॉम्ब का प्रोजेक्ट चल रहा है उसको डिस्ट्रॉय कर देगी। पाकिस्तान का न्यूक्लियर बॉम्ब का जो प्रोजेक्ट था वो 1972 से स्टार्ट हुआ था, because Pakistan को यह लगता है कि उसके एग्जिस्टेंस पर खतरा है और उसको केवल न्यूक्लियर वेपन बचा सकते हैं। जुल्फिकार अली भुट्टो ने ये प्रोजेक्ट स्टार्ट किया था पाकिस्तान के न्यूक्लियर वेपन के लिए। 1980s तक आते आते उसका ये प्रोजेक्ट मैच्योर हो चुका था एंड पाकिस्तान बहुत करीब था न्यूक्लियर वेपन पजेस करने में।
Then इस टाइम पर ये बोलते हैं रॉबर्ट आर सुंदर जी ये चाहते थे कि हम उसको न्यूक्लियर वेपन ना बनाने दें और इसलिए मिलिट्री एक्सरसाइज की गई थी। क्वेश्चन आता है क्या सिविलियन गवर्नमेंट ने इसको सपोर्ट किया था? कांग्रेस के लीडर मणिशंकर अय्यर ये बोलते हैं कि राजीव गांधी गवर्नमेंट को पता नहीं था और ये पूरा आइडिया था आर्मी चीफ सुंदर जी का। इससे पहले अगर हम बात करें, इस ऑपरेशन से पहले, इस एक्सरसाइज से पहले 1981 में इजराइल ने एक ऑपरेशन लॉन्च किया था। इस ऑपरेशन के अंडर में इजराइल ने इराक का जो ओसीराक रिएक्टर था, न्यूक्लियर रिएक्टर, इसको टारगेट किया था और उसको डिस्ट्रॉय कर दिया था। तो क्या सुंदर जी के माइंड में इस टाइप का ऑपरेशन था कि हमें टारगेट करना है पाकिस्तान के न्यूक्लियर रिएक्टर्स को? May be, but Indian army इसको डिनाई करती है। नेक्स्ट बात करते हैं आफ्टरमैथ, इसके बाद क्या हुआ? पाकिस्तान बैकफुट पर जा चुका था और पाकिस्तान बार बार इंडिया को थ्रेट कर रहा था कि अगर आप ज्यादा हमें प्रोवोक करेंगे तो हम न्यूक्लियर वेपन भी यूज कर सकते हैं। Okay friends, next thing, Pakistan इस एक्सरसाइज के बाद ये समझ चुका था कि वो अब इंडियन आर्मी से फेस टू फेस नहीं लड़ सकता। That's why क्या करता है पाकिस्तान, इसके बाद टेररिज्म को बहुत ज्यादा बढ़ाता है और फेस टू फेस वॉर से वो दूर भागने लगा था। पाकिस्तान का जो इस टाइम पर यहाँ पर मिलिट्री जनरल था, प्रेसिडेंट बन गया था, उसका नाम था जियाउल हक। जियाउल हक इंडिया से थोड़े डिप्लोमेटिक रिलेशन बढ़ाने का ट्राई करते हैं। इंडिया में वो आते हैं इस एक्सरसाइज के बाद, राजीव गांधी गवर्नमेंट के साथ उनकी बातचीत होती है और उसके बाद क्रिकेट डिप्लोमेसी भी होती है, तो रिलेशन को नॉर्मल करने का ट्राई किया गया। तो ये था operation brasstacks. Okay friends, हमारे इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। Okay, thank you.